तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कौन-कौन सी Indian Superhero Movies हैं जो फ्यूचर में आने वाली हैं या इस साल रिलीज होने वाली हैं। तो देखो, वैसे तो पहले अगर बात करें तो बहुत सारी मूवीज हैं जो रिलीज हो चुकी हैं सुपर हीरोज को लेकर, और वो मूवी उतना कुछ खास नहीं कमाल दिखा पाई है। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो रावण, पर्सनली मुझे लगता है कि एक बार इसको और चांस देना चाहिए अच्छी स्क्रिप्ट के साथ, क्योंकि उस टाइम पे जो ये मूवी आई थी काफी अच्छा वीएफएक्स था इसका, अगर उस टाइम के हिसाब से बात करें तो। तो इस मूवी को एक और चांस मिलना चाहिए। आपको क्या लगता है कमेंट में बताना। और वही बात करें फ्लाइंग जट, जो कि स्क्रिप्ट ही बकवास थी, भावेश जोशी सुपर हीरो, मर्द को दर्द नहीं होता, द्रोणा हो गई और मिस्टर इंडिया हो गई जो कि काफी अच्छी मूवी थी। तो देखो मिस्टर इंडिया को तो लेके आगे बनने ही वाली है। तो देखो ये सारी मूवीज थी जो अभी तक आ चुकी थी, पर जो भी मूवीज अभी तक आ चुकी हैं सुपर हीरोज को लेके, उन मूवीज में या तो स्क्रिप्ट की कमी थी या तो फिर वीएफएक्स की कमी थी, इसी की वजह से सारी मूवीज कुछ कमाल नहीं दिखा पाई। तो ऐसे ही मैं कुछ सुपर हीरो मूवीज के नाम बताऊंगा जो कि या तो इस साल आएंगे या तो फिर अगले साल आएंगे, पर डेफिनेटली आएंगे। तो देखो उसमें से अगर मैं पहले नंबर पर बात करूं तो पहले नंबर पर आती है Brahmastra. तो ये मूवी अभी इसी साल आने वाली है नाइन्थ सितंबर को, और ये मूवी काफी सालों से बन रही है, कभी बजट को लेकर, कभी वीएफएक्स को लेकर या फिर कोरोना को लेकर ये काफी बार डिले हो चुकी है, पर इस बार फाइनली इसका जो रिलीज डेट है वो नाइन सितंबर का आ चुका है। ये फर्स्ट पार्ट है जो इस साल आएगा, इसके और तीन पार्ट आएंगे या फिर और बहुत सारी मूवीज आ सकती हैं, क्योंकि ये एक अस्त्रावर्स के नाम से इस मूवी को रिलीज किया जा रहा है। तो देखो हमें इसके अंदर शाहरुख खान भी दिखाई देंगे एज अ कैमियो के रोल में, और नागार्जुना भी हमें दिखाई देंगे। बाकी स्टार कास्ट की बात करें तो अमिताभ बच्चन, रणबीर कपूर एंड आलिया भट्ट और मौनी रॉय भी हैं इस मूवी के अंदर। तो अब बात करते हैं सेकंड पे, तो सेकंड पे आती है Hanuman. ये एक तेलुगु मूवी है, पर इस मूवी को as a pan India level पे रिलीज किया जाएगा। इस मूवी के जो डायरेक्टर हैं वो प्रशांत वर्मा ही हैं, जो कि इन्होंने स्टोरी भी लिखी है। तो ये भी अपना एक यूनिवर्स बना रहे हैं जिसके अंदर ये पहली मूवी है, और ये मूवी भी शायद इसी साल रिलीज होगी क्योंकि इस मूवी की शूटिंग चालू है काफी महीने हो चुके हैं। अब वही बात करें प्रशांत वर्मा की यूनिवर्स की दूसरी मूवी की, तो वो है Adhira, और ये मूवी जहां तक है दो हज़ार तेईस तक आएगी, क्योंकि इस साल तो मुश्किल ही है। और बात करें इस मूवी की डायरेक्टर स्टोरी राइटर की, तो ये भी प्रशांत वर्मा ने ही लिखी है। अब देखो वही बात करें फोर्थ पे, तो फोर्थ पे है Shaktimaan. ये तो बता दिया गया है कि ये मूवी आने वाली है, पर अभी तक ना इस मूवी के डायरेक्टर ना इस मूवी में कौन से एक्टर होंगे जो Shaktimaan का रोल प्ले करेंगे, किसी को भी नहीं पता। अब वही बात करें फिफ्थ पे, तो फिफ्थ पे आती है Minnal Murali 2। तो देखो ये मूवी का जो फर्स्ट पार्ट था वो ओटीटी पे आया था, यानी कि नेटफ्लिक्स पे। इस मूवी को इनिशियली रिलीज करने वाले थे ये लोग थिएटर में ही, बट कोरोना की वजह से इस मूवी को नेटफ्लिक्स पे रिलीज करना पड़ा, और ये नेटफ्लिक्स पे काफी ब्लॉकबस्टर रही। और हाँ, इस बार ये ओटीटी पे नहीं थिएटर्स में आएगी। तो अब सिक्स पे बात कर लेते हैं Krrish 4 की। तो ये मूवी भी डेफिनेटली बनने ही वाली है, पर अभी तक जैसे कि ना इसकी अभी तक स्क्रिप्टिंग हुई है और ना ही कुछ ऐसी न्यूज निकल के आई है कि ये मूवी का कुछ स्टार्ट हो चुका है या होने वाला है, क्योंकि अभी फिलहाल तो ऋतिक रोशन विक्रम वेधा और फाइटर में बिजी हैं, तो इन सारी मूवीज को कंप्लीट करने के बाद ही वो Krrish 4 के ऊपर काम करेंगे। तो देखते हैं इस मूवी को कब तक रिलीज किया जाता है। अब बने सेवेंथ पे, तो सेवेंथ पे आती है मिस्टर इंडिया। तो देखो जो मिस्टर इंडिया आई थी Anil Kapoor की, या तो उसी का रीमेक करके या तो फिर उसी से कुछ इंस्पायर होकर अडेप्ट करके बनाई जाएगी इस मूवी को। इस मूवी को बनाने वाले हैं अली अब्बास जफर। तो देखो वो अपना खुद का एक यूनिवर्स बनाने वाले हैं जिसके अंदर वो डिफरेंट डिफरेंट सुपर हीरोज को इंट्रोड्यूस करेंगे, उनके ऊपर मूवीज बनाएंगे। बीच में ये भी रूमर्स निकल के आई थी कि इस मूवी के अंदर जो हमें मिस्टर इंडिया का रोल प्ले करते हुए दिखेंगे वो रणवीर सिंह प्ले करेंगे, पर अभी तक कुछ भी फाइनलाइज नहीं हुआ है। अली अब्बास जफर की बात चल ही रही है तो मैं उनकी एक और मूवी का नाम बता देता हूँ जो कि एक supersoldier के ऊपर होगा, फीमेल supersoldier के ऊपर। तो देखो इसके अंदर शायद से कैटरीना कैफ हमें एज अ supersoldier के रोल में हमें दिख जाए। ये मूवी भी अली अब्बास जफर के यूनिवर्स की मूवी होगी और भी ऐसी बहुत सारी मूवीज आएंगी। अब देखो वहीं नाइन्थ पे बात करें तो नाइन्थ पे आती है अजय देवगन की मूवी जिसके अंदर वो सुपर विलन का रोल प्ले कर रहे हैं और ये मूवी बन रही है वाई आर एफ यानी कि यश राज के बैनर के नीचे और इस मूवी की शूटिंग भी चल रही है। तो टेंथ पे आती है The Immortal Ashwatthama. तो देखो ये मूवी की शूटिंग भी चालू थी पर बजट की वजह से इस मूवी को अभी तक होल्ड पे रखा गया है। तो ये मूवी कब बनकर तैयार होगी या कब इसको रिलीज किया जाएगा, इस शूटिंग वापस कब चालू होगी बताया नहीं गया है। तो देखो ये थी 10 सुपर हीरो मूवीज की लिस्ट जो कि रिलीज होने वाली है डेफिनेटली। अब वहीं मैं बात करूं कुछ रूमर्स के बारे में तो देखो कुछ बीच में एक रूमर्स चल रहा था कि राज कॉमिक्स से नागराज के ऊपर मूवी बनाई जा रही है। ये भी रूमर्स निकल के आया था कि इस मूवी के अंदर हमें रणवीर सिंह भी दिखेंगे ऐसा नागराज के कैरेक्टर में, पर अभी तक उसके ऊपर कोई भी न्यूज निकल के नहीं आई है। वैसे ही ऐसे एक और मूवी है रक्षक, जिसके अंदर ऐसा रूमर निकल के आया था कि इस मूवी के अंदर हमें जॉन अब्राहम एज अ रक्षक के रोल में दिखेंगे, पर उसके ऊपर भी कोई भी कंफर्मेशन नहीं निकल के आई है। तो देखो अगर मैं बात करूं सुपर हीरोज की मूवीज को लेकर तो देखो अपने पास भी इंडिया में भी बहुत सारे सुपर हीरोज कैरेक्टर हैं, पर या तो बजट की प्रॉब्लम हो जाती है या तो फिर स्क्रिप्टिंग और या तो डर रहता है कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे कैसे परफॉर्म करेगी, चल भी पाएगी कि या नहीं चल पाएगी, क्योंकि ये मूवी को बनाने के लिए बहुत ज्यादा बजट जरूरत होती है। तो इसी की वजह से कोई रिस्क नहीं लेना चाहता सुपर हीरोज की मूवी बनाने के लिए। पर फिलहाल तो अभी धीरे धीरे बहुत सारी मूवीज हैं जो कि आने वाली हैं फ्यूचर में और आएंगी भी। तो यहीं तक था ये वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को लाइक कर दो और हाँ मेरे इस चैनल पे बहुत सारे वीडियोस हैं, देखना मत भूलना। बाय।